हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त Chandrashekhar Shunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखें, जिससे आगे आने वाले राजस्थान के जितने भी एग्ज़ाम हैं, जैसे Patwar में बेहद इम्पोर्टेंट है दोस्तों, ये सिलेबस के अंतर्गत है, इसलिए उसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा ये। और आगे भी हम जिला प्रशासन इन सभी के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे सभी चीज़ों के लिए। तो दोस्तों VDO, RAS, UPSC इनमें अधिकतर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राजस्थान के जितने एग्जाम होंगे उनमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे जिला प्रशासन के बारे में और जिला प्रशासन के अंतर्गत हम मुख्य सचिव के बारे में पूरी डीपली जानकारी लेंगे और सारे क्वेश्चनों को जितने इंपॉर्टेंट एग्जाम में आए हुए हैं उन सभी के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। तो शुरू करते हैं दोनों जिला प्रशासन के बारे में। जिला प्रशासन के बात करते हैं दोस्तों कि जिला प्रशासन कोरा अकेला तो काम करने से रहा, तो इसके लिए इसमें जितनी भी है हम उनके बारे में डीपली जानकारी देंगे आपको। तो शुरू करते हैं। देखो प्रशासनिक इकाई राज्य की बताऊं आपको, अगर राज्य की प्रशासनिक इकाई पूछता है कि राज्य का जो प्रशासनिक इकाई के अधिकारी होते हैं राज्य के, तो वो कौन होता है? तो दोस्तों हम बात करते हैं इसकी मुख्य सचिव की, कि राज्य की जो प्रशासनिक इकाई है उसका अधिकारी कौन होता है, तो वो होता है मुख्य सचिव। मुख्य सचिव के बारे में हम डीपली जानकारी लेंगे आगे। संभाग दूसरी इकाई इससे छोटी, तो वो होती है संभागीय आयुक्त। इसमें अधिकारी होता है संभागीय आयुक्त के नाम से उसे जानते हैं। संभाग से छोटी इकाई होती है दोस्तों जिला। जिला की बात करते हैं तो दोस्तों जिला में जिला कलेक्टर, डीएम और एडीएम और एडीसी, जिसे हम एडिशनल ठीक है, इसके ऊपर होता है। फिर बात करते हैं दोस्तों इन सभी के बारे में जो एक इम्पोर्टेंट है वो ये याद रखना है आपको कि दोस्तों जो जिला होता है उसका प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है, ये अधिकतर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो याद रखना दोस्तों जिला कलेक्टर जिसे बोलते हैं, जिसे डीएम भी बोलते हैं, और डीएम से छोटी पोस्ट होती है दोस्तों एडीसी, एडीएम, जिसे एडीएम को बोलते हैं एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। याद रखना आप।
ये भी कभी बार पूछ लेते हैं तो ये इनका नाम भी याद रखना, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। ठीक है, उपखंड होता है जो प्रशासनिक इकाई होती है राज्य की, उसमें उपखंड होता है, उसका जो अधिकारी होता है उसे दोस्तों हिंदी में उपखंड अधिकारी के नाम से जानते हैं। इंग्लिश में पूछे तो एसडीएम, एसडीओ इनके नाम से जानते हैं, जिसे फुल फॉर्म है इसकी सब डिवीजन ऑफिसर। ठीक है, तहसील के ऊपर दोस्तों देखते हैं, तहसील में जो अधिकारी होता है उसे कहते हैं तहसीलदार या कार्यपालक मजिस्ट्रेट के नाम से हम जानते हैं। ठीक है, उप तहसील की बात करते हैं दोस्तों, उप तहसील के अंदर नायब तहसीलदार नाम का जो कार्यकारी अधिकारी होता है वो नायब तहसीलदार होता है उप तहसील के ऊपर। ठीक है, Patwar सर्किल जिसमें 20-30 जो कार्य होते हैं उनके ऊपर जो बैठता है खसरे में, तो वो होता है भू अभिलेख निरीक्षक। ठीक है, या इसे कानून को भी कहते हैं या गिरदावर के नाम से भी जानते हैं, याद रखना। खसरा 50 पे काम करती है पटवारी। ठीक है, पटवारी काम करता है खसरे पे। ठीक है, आगे नेक्स्ट चलते हैं। इन सभी को याद रखना दोस्तों कि तहसील के ऊपर कौन सा अधिकारी होता है, उपखंड अधिकारी कौन सा होता है, किस पे काम करता है, और सबसे छोटी जो इकाई है प्रशासनिक इकाई वो Patwar में आती है और राज्य में सबसे मुख्य सचिव होता है। ठीक है, अब हम क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डिस्कस कर लेते हैं कि राज्य का, इसमें सारे क्वेश्चन दोस्तों एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, कई बार ये क्वेश्चन ऐसे के ऐसे आए हुए हैं तो याद रखिएगा। राज्य का जो सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है, ये आपको बताना है कि राज्य का जो सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी होता है वो कौन होता है, तो आपको बता दूं कि वो होता है मुख्य सचिव। याद रखना, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि राज्य का सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी इनमें से कौन होता है, तो आपको बताना है, तो उसका राइट आंसर होगा मुख्य सचिव। ठीक है, जिला स्तरीय प्रशासन का प्रधान जिलाधीश या जिला कलेक्टर होता है, किसका? जिला स्तरीय प्रशासन का प्रधान। ठीक है, प्रशासनिक दृष्टि से जिले को विभाजित किया गया जाता है, जिसे उपखंडों में विभाजित किया जाता है। कई बार पूछते हैं कि प्रशासनिक दृष्टि से जिले को किस रूप में विभाजित किया गया है, तो वह दोस्तों उपखंडों के आधार पर विभाजित किया गया है। मुख्य सचिव की नियुक्ति कौन करता है, तो दोस्तों आपको बता दूं ये क्वेश्चन भी कई बार पूछे गए हैं, तो मुख्यमंत्री करता है। फिर राजस्थान का मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन होता है, तो ये बता दूं मुख्य सचिव होता है। राज्य सचिवालय में सबसे महत्वपूर्ण विभाग कौन सा होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राज्य सचिवालय में सबसे महत्वपूर्ण विभाग कौन सा होता है दोस्तों, सामान्य प्रशासन विभाग के नाम से हम इसे जानते हैं। ठीक है, फिर है भारत के पहले सचिव कौन है? तो जॉर्ज हिलेरी बालो थे। कौन थे? भारत के पहले अगर सचिव के बारे में जाने आप तो जॉर्ज हिलेरी बालो के नाम से इसे जानते थे। राजस्थान का अगर प्रथम मुख्य सचिव पूछा करते हैं, कई बार पूछे गए क्वेश्चन, के राधाकृष्णन थे। कौन थे? के राधाकृष्णन थे राजस्थान के प्रथम मुख्य सचिव। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो वो है दोस्तों कुशाल सिंह थी। कौन सी? कुशाल सिंह थी। ठीक है, महिला मुख्य सचिव। राजस्थान की प्रथम महिला जिला प्रमुख नगेंद्र बाला थी। अगर जिला प्रमुख के बारे में पूछते हैं कि राजस्थान की प्रथम जिला प्रमुख कौन थी तो वो है नगेंद्र बाला। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, मुख्य सचिव के बारे में संपूर्ण जानकारी लेते हैं, फिर इनके क्वेश्चनों को हल करेंगे अपन। पहले मुख्य सचिव के बारे में जान लेते हैं कि मुख्य सचिव क्या काम करता है, किसके अधीन काम करता है, कौन नियुक्त करता है, इसका कार्यकाल, इनके सभी के बारे में हम जानते हैं। ठीक है, तो पहली बात मुख्य सचिव की, ठीक है, तो ये है राज्य की प्रशासन का केंद्र बिंदु माना जाता है। किसका? राजस्थान की जो प्रशासन होता है उसका केंद्र बिंदु शासन सचिवालय होता है। किसका? राज्य की प्रशासन का केंद्र बिंदु कौन होता है? शासन सचिवालय। ठीक है, याद रखना, जहां से प्रशासन की या प्रशासनिक तंत्र की सभी व्यवस्थाएं क्रियान्वित होती है। पहले अगर आपको राज्य प्रशासन का जो केंद्र बिंदु पूछे तो उसे किसके नाम से जानते हैं? शासन सचिवालय के नाम से जानते हैं। जो क्या काम करता है? प्रशासन की व्यवस्था करता है, प्रशासनिक तंत्र की सभी व्यवस्थाएं क्रियान्वित वो ही करता है शासन सचिवालय के अंतर्गत। मंत्रिपरिषद द्वारा बनाई गई नीतियाँ, ठीक है, मुख्य सचिव का कार्य, मंत्रिपरिषद द्वारा बनाई गई जो नीतियाँ होती है, नियम होते हैं, निर्मित नियमों को लागू करवाने का उत्तरदायित्व शासन सचिवालय का ही होता है। ठीक है, शासन सचिवालय। जिस प्रकार मंत्रिमंडल का प्रधान मुख्यमंत्री होता है, ठीक है, उसी प्रकार जो शासन सचिवालय की बात कर रहे हैं उसका प्रधान कौन होता है? मुख्य सचिव होता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मंत्रिमंडल का प्रधान कौन होता है? मुख्यमंत्री। तो शासन सचिवालय का मुखिया कौन होता है दोस्तों? तो आपको बताना है मुख्य सचिव शासन सचिवालय का प्रमुख होता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, मुख्य सचिव कौन बन सकता है इसके बारे में जान लेते हैं। मुख्य सचिव इनमें से कई बार तो यूपीएस आरएएस में ऐसे पूछे गए हैं कि मुख्य सचिव कौन बन सकता है, चार ऑप्शन थे, इनमें से एक नहीं है, इसलिए ऐसा कैसे क्वेश्चन याद रखना, ये क्वेश्चन ही है आपके पास है सामने, ये ध्यान रखना कि मुख्य सचिव कौन बन सकता है, इनमें से एक को हटा दिया जाएगा, दूसरा रख दिया जाएगा। तो भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी होते हैं, बिल्कुल सही बात है।
मुख्यमंत्री का विश्वास पात्र व्यक्ति होना चाहिए, बिल्कुल सही है। मुख्य सचिव राज्य मंत्री परिषद का सचिव भी हो सकता है। क्या मुख्य सचिव राज्य मंत्री परिषद का सचिव या जिसे कैबिनेट सचिव कहते हैं वो भी हो सकता है, जो मंत्रिमंडल का सदस्य ना होते हुए भी उसकी बैठकों में भाग ले सकता है। तो इसके तीनों आंसर सही है। एक अगर आपको गलत दे दे तो उसको काट देना, ये तीनों राइट आंसर है। ठीक है, मुख्य सचिव की नियुक्ति मुख्यमंत्री के द्वारा की जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा होगा राजस्थान के में, आपने देखा भी होगा एग्जाम में किसी न किसी पेपर में। तो मुख्य सचिव की नियुक्ति मुख्यमंत्री के द्वारा की जाती है। ठीक है, मुख्य सचिव की योग्यता क्या होती है? तो मुख्य सचिव की योग्यता की बात करते हैं तो क्या क्या है। देखो, प्रशासनिक पदों पर कार्य करने के विशद अनुभव होना चाहिए उसमें, मतलब जो प्रशासनिक पद होते हैं उन पर कार्य करने का अनुभव होना चाहिए उसे पहले तो ये बात है। दूसरी बात यह है कि मुख्यमंत्री का क्या होना चाहिए, वो विश्वास पात्र आदमी होना चाहिए, नहीं तो काम नहीं चलेगा। ठीक है, तो मुख्यमंत्री का विश्वास अधिकारी होना चाहिए। असाधारण उपलब्धियों से भरा सेवाकाल मुख्यमंत्री के परिवर्तन पर राज्य सचिव, राज्य का सचिव भी परिवर्तन हो जाता है। यानी कोई भी असाधारण उपलब्धियों से भरा कोई काम होता है, जैसे सेवाकाल मुख्यमंत्री के परिवर्तन पर राज्य सचिव भी क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। अगर अगला मुख्यमंत्री चाहे तो रख सकता है, अन्यथा नहीं। ठीक है, फिर है आगे चलो। राजस्थान की पूर्व मुख्य सचिव, राजस्थान की पूर्व मुख्य सचिव श्री बिहारी लाल माथुर को चार मुख्यमंत्रियों, कितने, चार मुख्यमंत्रियों के साथ कार्य करने का अनुभव रहा। मैंने कहा अभी कि ये बोल रहा है कि सेवाकाल मुख्यमंत्री के परिवर्तन होने पर राज्य का जो सचिव होता है वो भी परिवर्तन हो जाता है, लेकिन अगर वो चाहे मुख्यमंत्री अगले वाला तो उसे रख सकता है। ठीक है, जैसे बिहारी लाल माथुर है जो मुख्य सचिव थे पहले, वो चार मुख्यमंत्रियों के साथ काम करने का अनुभव है उन्हें। ठीक है, रहा। वह 1986 से उन्नीस सौ बानवे तक मुख्य सचिव रहे। याद रखना, 1986 से उन्नीस सौ बानवे तक क्या रहे, मुख्य सचिव रहे बी एल बी एल माथुर को। नेक्स्ट चलते हैं, इनका कार्यकाल की बात करें तो मुख्य सचिव का कार्यकाल दोस्तों, इसमें एक चीज़ और जोड़ देना आप, मैं बताऊंगा आपको <clears throat> कि इसका कोई निश्चित मापदंड नहीं होता। याद रखना, मुख्यमंत्री के संबंधों पर निर्भर करता है। ठीक है, कि, किसके संबंधों पर निर्भर करता है, मुख्यमंत्री के संबंधों पर निर्भर करता है। लेकिन प्रशासनिक सुधार आयोग के सुझाव से ऐसा बताया गया, ऐसा कहा गया कि कार्यकाल उनका न्यूनतम होना चाहिए तीन से चार वर्ष का, तभी तो वो समुचित रूप से काम कर सकते हैं। तो उनका कार्यकाल तीन से चार वर्ष तक का हो, ताकि समुचित अवधि में सार्थक काम कर सके वो लोग। इसलिए कहते हैं कि इसका कार्यकाल तीन से चार समय का होना चाहिए, वर्ष का होना चाहिए। और नेक्स्ट बात, अगर इसकी हाईएस्ट उम्र आपके सामने दे दे कि कई बार पूछ लेते हैं कि इसकी उम्र होनी चाहिए साठ, पैंसठ, हैं, सत्तर या पचास, तो आप क्या बताओगे? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों साठ वर्ष होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? साठ वर्ष तक वो मुख्य सचिव बन सकता है। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं अपना मुख्य सचिव के कार्य क्या क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें भी वो चार क्वेश्चन देके आपको पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन सा नहीं है या सही नहीं है। तो याद बता दूं आपको मैं, मुख्य सचिव के कार्य होते हैं जो प्रशासन के उचित संचालन हेतु मुख्यमंत्री को क्या करता है, वो परामर्श देता है। राज्य की जो सरकारी नीतियां हैं, इसको थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं। देखिए, शासन की शासकीय नीतियों के निरूपण में सहायता करना इसका कार्य है। मंत्रिमंडल बैठकों में सूचना व क्रियान्वयन से संबंधित व्यवस्था को संभालना इसका काम है। फिर है केंद्र और राज्यों के संबंधों व अंतर्राष्ट्रीय संपर्कों में क्रम में पत्र व्यवहार करना भी इसका काम है। सांस्कृतिक आदान प्रदान, कला एवं संस्कृति के संबंध में आवश्यक कदम उठाता है। महत्वपूर्ण व्यक्तियों के राज्य के दौरे के साथ महत्वपूर्ण व्यवस्थाएं इसको ये करवाता है। राज्य कर्मचारियों के वेतनमान, पदों, पदोन्नतियों, स्थानांतरण और पुरस्कार इत्यादि का ये काम भी करता है। ठीक है, इत्यादि के संबंध में सेवा शर्तों का निर्माण करता है दोस्तों ये। ठीक है, उच्च स्तरीय उच्च स्तरीय संगोष्ठियों तथा कार्यशालाओं में संबंधित मामलों पर ये क्या करता है, कार्यवाही करता है। ठीक है, अब है मुख्यमंत्री के संदर्भ में जो मुख्य सचिव होता है उसके बारे में बताया गया है कुछ कि शासन सचिवालय ही समस्त राज्य के प्रशासन का क्या करता है, नियंत्रण एवं केंद्र बिंदु होता है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि समस्त राज्य के प्रशासन का नियंत्रण एवं केंद्र बिंदु क्या है, तो आपको बताना है शासन सचिवालय इसका राइट आंसर होगा। और दोस्तों इसका संचालन कौन करता है या इसका प्रमुख कौन होता है, इसका प्रधान कौन होता है, तो वो होता है मुख्य सचिव, याद रखना। ठीक है, आगे चलते हैं। मुख्यमंत्री कार्यकाल का प्रमुख एक सचिव होता है जिसे मुख्यमंत्री का सचिव भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट लाइन ये है इसमें कि दोस्तों दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में, क्या दिसंबर दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में संशोधन के तहत तत्कालीन मंत्री, तत्कालीन जो आपने एम मुख्यमंत्री साहब हैं अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री कार्यकाल के संगठन को संशोधित करते हुए दो सचिवों की नियुक्ति का प्रावधान किया। कितने सचिवों की नियुक्ति का? दो सचिवों की नियुक्ति का प्रावधान किया। वर्तमान में मुख्यमंत्री सचिवालय में दोनों सचिव के अधीन दो दो, बाईस नहीं है सॉरी है, दो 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 सचिव तथा अन्य कार्य कर रहे हैं। यानी उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद कितने सचिव हो गए? दो दो सचिव हो गए, यानी ठीक है। आगे चलते हैं। अपने पास है परीक्षाओं में जो पूछे गए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनकी सूची है, तो जान लेते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने कि मुख्य सचिव की सेवानिवृत्ति आयु काल कितनी होती है। मैंने कहा था कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो ध्यान रखना। तो मुख्य सचिव की सेवानिवृत्ति आयु काल कितनी होती है, तो आपको बताना है राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो गया दोस्तों, अभी मैंने बताया साठ वर्ष। ठीक है, राइट आंसर। फिर है राजस्थान में प्रथम महिला मुख्य सचिव कब बनी? कब बनी ये बताना आपको, कौन बनी नहीं, कब बनी। आपके पास चार ऑप्शन थे, चार ऑप्शन में आपको बताना है राइट आंसर। तो इसमें 2007, 2010, 2009, 2008 कौन कब बनी थी? तो दोस्तों 2009 के अंदर बनी थी। ठीक है, अब आगे चलते हैं अपन। राजस्थान शासन सचिवालय का एकीकृत रूप कब अस्तित्व में आया, ये बताना आपको राइट आंसर इसका। चार ऑप्शन है आपके पास, छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका राइट आंसर हो गया दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, फिर नेक्स्ट है शासन का प्रमुख सचिव किस सेवा का व्यक्ति होता है। अब बताना है आपको कि शासन का जो प्रमुख सचिव किस सेवा का अधिकारी होता है। राजस्थान सचिवालय सेवाओं का, राजस्थान प्रशासनिक सेवाओं का, भारत प्रशासनिक सेवाओं का और भारतीय पुलिस सेवा का। तो शासन सचिवालय की बात करते हैं तो ये दोस्तों भारतीय प्रशासनिक सेवा का यानी एक आईएएस ऑफिसर होता है ये दोस्तों। ठीक है, फिर चलते हैं आगे। भारतीय प्रशासनिक सेवाओं का मंत्रिमंडल सचिवालय का प्रशासनिक मुखिया कौन होता है, आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, गृह सचिव, मुख्य सचिव और एक होता है क्या, राज्यपाल का सचिव और मुख्यमंत्री का सचिव। तो आप सभी को पता है इसका राइट आंसर मुख्य सचिव। सर्वाधिक मुख्यमंत्रियों के काल में मुख्य सचिव कौन रहे? तो आपको पता है बी एल माथुर थे वो, मैंने बताया भी था अभी आपको। कैबिनेट का एजेंडा कौन तैयार करता है, यह बताना आपको।
जो कैबिनेट का एजेंडा कौन तैयार करता है? तो आपको बता दूं वो करता है मुख्य सचिव। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान प्रशासनिक सुधार समिति उन्नीस सौ इकसठ तिरसठ के अध्यक्ष कौन रहे? आपके पास चार ऑप्शन हैं, N M Singhvi, B S Mehta, S V Mathur और डी है आपके पास एच सी माथुर। तो इसका राइट आंसर है एच सी माथुर। सिंघवी शासन सचिवालय का प्रमुख कौन होता है? बताना है आपको, सिंघवी शासन सचिवालय का प्रमुख कौन होता है? तो ये भी क्या होता है? मुख्य सचिव। ठीक है, फिर है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्गत राज्य सचिवालय के कार्य विधि संबंधित नियम बताए जाते हैं? ये बताना वह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Patwar की दृष्टि से, तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से देखिए मैं बता रहा हूँ आपको कि क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ये क्वेश्चन भी तो पढ़ लेना दोस्तों, यही क्लियर कर लेंगे, इनमें से ही क्वेश्चन बन जाएंगे। तो ये है 166, अनुच्छेद 166। ठीक है, पुनर्गठन समिति उन्नीस सौ उनसठ के उन्नीस सौ उनसठ और साठ के अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है। मोहन मुखर्जी, जी के भनोत, बी मेहता और एम डी एस डी उज्ज्वल साहब। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों? ये आंसर बताना है आपको, उज्ज्वल साहब। क्या थे? उज्ज्वल साहब, एस डी उज्ज्वल साहब। ठीक है, आगे चलते हैं। बारहवां क्वेश्चन आपके सामने है, मुख्य सचिव का दायित्व होता है। अब बताना आपको, चार ऑप्शन आपके पास हैं। मंत्रिमंडल के निर्णयों की <clears throat> सही सुगम अनुपालना सुनिश्चित करना, बिल्कुल। मुख्यमंत्री का प्रशासनिक सहायता देना देता है, बिल्कुल सही है। विभागीय प्रशासन पर नियंत्रण करना बिल्कुल सही है। तो इसमें डी ऑप्शन है आपके पास, डी ऑप्शन। फिर नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रशासनिक सुधार समिति उन्नीस सौ बानवे से पचानवे के अध्यक्ष कौन रहे? बानवे से पचानवे तक एम एल मेहता साहब, बी वी माथुर साहब, जी के भनोत साहब और अरुण कुमार साहब। तो आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जी के भनोत साहब रहे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। राजस्थान सरकार के किस विभाग का राजनीतिक प्रमुख कौन होता है? तो आपको ये बताना है कि राजनीतिक प्रमुख कौन होता है। आपके पास चार ऑप्शन हैं, एक है मुख्यमंत्री साहब, दूसरा मंत्री, तीसरा राज्यपाल और चौथा सचिव। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपको बताऊं, मंत्री साहब होते हैं इसके राजनीतिक प्रमुख। फिर चलते हैं नेक्स्ट की और संसदीय सचिव किसके समक्ष शपथ लेता है? चार ऑप्शन है आपके पास, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, विधानसभा और राज्यपाल, और चौथा आपके पास ऑप्शन है मुख्य सचिव किसके समक्ष शपथ लेता है। चौथा ऑप्शन आपके पास मुख्यमंत्री। तो इसका राइट आंसर भी आपको पता है, मुख्यमंत्री करवाता है तो मुख्यमंत्री साहब। राजस्थान की प्रथम प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन बनी? तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इसकी महिला, पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी? श्रीमती कुशल सिंह। कौन? श्रीमती कुशल सिंह। तो दोस्तों आज के ये हो गए क्वेश्चन अपने सोलह क्वेश्चन हैं, इंपॉर्टेंट जी के हैं दोस्तों, इनको सभी को पढ़ लेना, आपके बहुत काम में आएगी। Patwar में खास तौर पर याद रखना, ये क्वेश्चन बाद में आपको परेशान करेंगे, इसलिए पहले ही क्लियर करके जाना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। टॉपिक के साथ क्या, इसमें अभी अपन ने पढ़ा ही क्या है, जिला प्रशासन में ओनली राज्य मुख्य सचिव के बारे में पढ़ा है। अब हम जिला कलेक्टर के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिला कलेक्टर के बारे में। अगर टाइम मिला तो लोकायुक्त के बारे में आपको मैं डीपली जानकारी दे दूंगा और क्वेश्चन मैं आपके डालता रहूँगा ऐसे ही। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों आप सभी का।